तो फिल्म की शुरुवात में हम एक कपल को देखती हैं जो बहुत जल्दी शादी करने वाले थी और कई पर घूमने के लिए रेकिस्तान के रास्ते से गुसर कर जा रही थी वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थी सारा की डैट की तबियत खराब थी और इसलिए व हुए वो बहुत सी बातें करते हैं और मज़े से अपना सफर कर रहे होते हैं अचानक सी रास्ते में उन्हें कुछ मैसूस होता है कि जैसे उनकी गारी से कोई चीज टकला गई हो सारा कमंगेतर माइकल गारी को देखने बाहिर आता है वो चारों तरफ से गारी को देखता है पर गाड़ी बिलकुल ठीक थी, उस पर एक भी खराच नहीं होती, वहाँ पर दूर दूर तक कोई भी नहीं था, तो भी सारा गाड़ी के पीछे जब देखने चाती है, तो एक दम से उसका पाउं फिसल दिया था, वो गिर जाती है, वहाँ पर बर्फ का जमा हुआ एक तुक लग रहा था कि जैसे वो इनका पीछा कर रही हो, माइकल उस गाड़ी को आगे जाने कर रास्ता देता है, मगर वो आगे भी नहीं जा रही थी, तब ही उनकी नजर रेकिस्तान में बने हुए एक होटेल पर पड़ती है, जो वहाँ पर बस एक ही था, ये पनी गाड़ी को उदर ही रोक लेते हैं, तब वो काली गाड़ी भी आगे चली गई थी, होटेल की आसपास का एरिया भी बिलकुल सुनसान था, सारा माइकल से कहती है, तुम कितनी तेज गाड़ी चलाते हो, एक दिन तुम हारी ये गाड़ी को तेज चलाने मारी आदत हमारी जान ले लेग वो दोनों जिब अपना मुबाइल दीखते हैं, तो सिगनल्स भी नहीं थे, कैरिये उस होटेल के अंदर जाते हैं, वहाँ पर भी एक बुड़े कपल के इलावा कोई भी नहीं था, होटेल भी सारा सुनसान था, वो एक टेबल पर बैट चाते हैं, यहाँ पर माइकल बतात था, तब ही कुछ देर के बाद, बीटरिस पी आ जाती है, जो सारा के लिए ड्रिंक और माइकल तरी कॉफी लिकर आई थी, साथ ही उसने इन्हें दो कॉइंस भी दिये थी, जिनके बारे में बताती है कि ये दो कॉइंस आप यहाँ पर किसी भी सर्विस के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं, तब ही माइकल एक कॉइं का इस्तिमाल करता है, और होटेल में म्यूजिक चलाने का कहता है, ताकि वो सारा को खुश कर सके, कुछ देर के बाद, वो काली रंकी गाड़ी दुबारा से होटल के बाहर आकर खड़ी हो गई थी, जो सारा और माइकल के इंतजार में खड़ी होती है, आखिर उनके साथ ये सब कुछ क्या हो रहा था, पहले वो काली गाड़ी और फिर ये जीप सा होटल, अब माइकल यहां से वाश्टूम जाता है, और सारा ने बचा हुआ खाना पैक कर वा लिया था, जब एक दूसरा वेटर सारा को खाना देने आता है, त क्योंकि पिछली बार माइकल ने गाड़ी को बहुत तेज चलाया था, फिर दुबारा से उनकी गाड़ी से कुछ टकराता है, वो दीखती हैं कि जिस रास्ते से वो पहले गुजरे थी, फिर से वो उसी रास्ते पर आ गई हैं, जो दीखकर दोनों बहुत जैदा हैरान होते दूसरी तरफ होटेल में दोनों वेटरस अपने मैनेजर के पास आती हैं और कहती हैं कि सारा और माइकल दोनों बहुत अच्छे हैं, ये सुनकर मैनेजर कहता है कि मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, अब तो उनकी आने वाला कली ये बता सकता है कि उनके साथ आगे क्या होग जो कह दी है रोज रोज वोई काम करके ठक चुकी है उधर सारा और माइकल बार बार एक ही जगा पर पहुंच जाती थी इसका मतलब यह था कि शायद वो किसी टाइम लूप में फस चुके थी और वक्त भी रुक जाता है सारा माइकल से कहती है कि हम यहाँ पर किसी टाइम लोगों का पीछा कर रहा है जिब सारा उस गारे के पास चाकर देखती है तो इस शीशे नीचे होने पर उसकी नजर उस आत्मी पर बढ़ती है जो गारी को चला रहा था जो ड्रावनी शगल का था जिसे देखकर वो बहुत स्याता अंडर गई थी और भाग कर अपनी गारे में बैट जाती है उसने गारी को तेज कर लिया था सारा मुझ सलसल रो रही थी माइकर उससे पूछता है कि सारा मुझे बताओ तुमने गारी में क्या देखा सारा कहती है मैं नहीं जानती कि उसका चेरा ऐसा क्यों था पर बहुत ज्रावना था तब ही सारा देखती है कि का पर जाकर पुलिस को कॉल करती है और उस काले रंग की गाड़ी की बारे में बताती है जो अब तक इनका पीछा कर रही थी मगर पुलिस वाला कहता है कि आप जिस जगा पर हैं वो हमारी लोकेशन से काफी दूर है तो हमें आने में वक्त लग सकता है आप जिस जगा से हमें फ से उसी जगा पर वापिस कैसे आ जाते हैं मैनेजर कहता है कि जाते हुए आप शायद गलत रास्ते पर जाते हैं यहां का रास्ता भूल पुलिया है इसलिए आप दुबारा से हमारे होटेल के पास आ जाते हैं तब ही साना आती है और कहती है कि मैंने पुलिस को शिकायत कमरा है इसका मतलब ये था कि मैनेचर इन दोनों को जान बूच कर यहाँ पर रोकना चाहता था तब ही उसने पुलिस ओफिसर बनकर भी सारा से बात की थी है रब ये दोनों इतरी होटेल में रुख जाते हैं सारा वेटरस से शराब मंगवाती है पर वो जवाब दीती है कि मै हमारे यहाँ एक ही बार आप शराब को पी सकती है तब ही यहाँ पर बैटी एक लड़की सारा से कहती है कि तुम मेरी बाटल को ली सकती हो पैसे भी मैं यहाँ से जाने वाली हूँ सारा जब उसे पैसे दे रही थी तो हो कहती है कि पैसे अब उसकी किसी काम के नहीं यह बा वाद यी थी कि सारा को अपने डेट की आवास तो आ रही थी, मगर उन तक सारा की आवास नहीं पहुच पाती, उदर हम मैनेजर को देखते हैं, जूस पागल लड़की को एक कमरी की अंदर जाने का कहता है, जहाँ पर बहुत अंदेरा था, वो लड़की बहुत जैतार हो रह और सोच लेना चाहिए और वो ये कागस पर उनके लिए एक मैसेज भी छोड़ता है तब ही वहाँ पर मैनेजर आ गया था जो उस कागस को सारा और माइकल के पढ़ने से पहले उठा लेता है जिस पर लिखा हुआ था रन भागो अब मैनेजरों ने उनके कमरे तक ले आया था यहाँ पर सारा फिर से उस मैनेजर से काली गाड़ी के बारे में सवाल करती है बगर मैनेजर तो उसकी कोई बात का जवाब नहीं दे रहा था वो ऐसा शोकर वाता है कि जैसे उसने उसकी बात को सुना ही ना हो मैनेजर यहाँ पर सारा का नाम लेता है जिससे वो थोड़ा ह खेरान हो गई थी वो सोचती है कि आखिर इस मैनेजर को उसके नाम का कैसे पता जब मैनेजर उनके लिए कमरा खोल रहा था तो सारा देखती है उस पर बर्फ की तह जमी होई थी बिलकुल वैसी जैसी उसने रास्ते में देखी थी जब उनकी गारी उससे टकराई थी सारा कर तो सारा को और अजीब लगता है इसलिए वो दोनों यहां से भाग गए थी आखिर मैनेजर ऐसा क्यों कह रहा था यह हमें कुछी दीर में पता चलने वाला है होटेल में मैनेजर के पास उसके वीटर आते हैं जो कह रही थी कि वो लोग अच्छे हैं हमें उनकी मदद करन जिसको सारा ने भी देखा था उसने सर पर हैट और काले रंगा कोट पहना होता है इन दोनों को अब भी कुछ समझ नहीं आती कि आखिरकार इनके साथ यह सब क्या हो रहा था और अब तो वो यह भी जानते थे कि इन सब में मैनेजर भी मिला हुआ है कुछ देर के बाद फि इस पार गाड़ी को रिवर्स ले लिया था यानि कि उल्टा सारा कहती है कि अगर हम किसी टाइम लूप में भी फसे होंगे हम निकल जाएंगे मागर उनका ये प्लैन भी फेल हो जाता है इस पार वो अब पैदल चलने का फैसला करते हैं उन्होंने अपने गाड़ी को वही की गाड़ी थी पर ऐसा कैसे हुआ जब ये उस गाड़ी के अंदर देखते हैं तो मानो इनके पाओं के नीचे से जमीन खिसक गई थी वो डर कर रोते हुए भागते हैं और फिर से अपनी सही वाली गाड़ी में आ गई थे पर दुबारा से वो उसी जगा पर आ जाते हैं जहां से वो कई बार गुजर चुके थे वो फिर से दुबारा से पोटेल में आ जाते हैं यहां पर आकर सारा मैनेजर से पूछती है कि आखिर ये कौन सी जगा है हम कहां पर फसे हुए हैं तो मैनेजर उसे बताता है अब तक जो कुछ भी हुआ हमें यहां पर अब सब पता चलने वाला था, मैनेजर कहता है कि ये जगा कोई आम जगा नहीं है, ये दो दुनियाओं की बीच की जगा है, जहां से हर किसी को मौत के बाद गुजरना होता है, तुम और माइकल दोनों अपनी जिन्दकी और मौत की जंग लड़ रहे हो, तुम्हारा आते हुए इसी जगा पर एक्सिडेंट हो गया था, और अभी तक ये नहीं पता कि तुम जिन्दा रहोगी या मर जाओगी, मैनेजर उन्हें जिस कमरी में जाने का कह रहा था, वो दरासल दूसरी दुनिया थी, जहां पर लोगों को मरने की बाद भेजा जाता है, और कहानी की शुरू में, जब हमने देखा था कि बार बार सारा और माइकल की गाड़ी जिस जगा पर आकर रुकती थी, जहां पर उन्हें महसूस होता था कि उनकी गाड़ी से कोई चीज टकलाई है, या फिर उनकी गाड़ी को किसी चीज ने टकर मारी है, उसी जगा पर इनका असल दुनिया में जो तेज़ चलाते हो इससे एक दिन हमारी जान जा सकती है। इसका मतलब ये था कि सारा को कहीं न कहीं ये पता चल जुका था कि वो मरने वाले हैं और मैनेजर नी उस लड़की को भी कमरे में इसली बेजा था क्योंकि असल दुन्या में वो मरने वाली थी। इस होटल का काम यही था जो लोग मरने के बाद जिंदकी और मौत के दिर्मियान में फासे होते हैं तो यहां के लोग उन्हें मौत के बाद वाली दुन्या में बेशने का काम क्या करते थे यानि की आत्माओं की दुन्या उनकी असल दुन्या में और चुक काली गारी थी वो मौत थी जो इनक मैंजर कहता है, ये बात तो तैय है, ये तुम दोनों में से एक ही बचने वाला है। इसलिये सारा ने अब माईकल को Sacrifice कुर्बान करने का फैसला कर लिया था. क्योंकि माईकल के पास जीने की कोई वचा नहीं थी. और उसने सारा से शादी करने से भी इंकार कर दिया था. इसलिए सारा अब जाकर माईकल को गुडबाई बोलती है. और कहती है कि तुम्हें हमारे बच्चे के लिए अपनी जान देनी होगी हमारा साथ यहीं तक था माइकल तुम्हें अपने बच्चे की खातिर मरना होगा इसके बाद माइकल को उस कमरे में भेश दिया जाता है हम असल दुनिया में देखते हैं कि इस सारा को तो होश आ गया था उसकी सांसे दुबारा जाती है मगर अब माइकल की मौत हो चुकी थी और इसी के साथ इस फिल्म की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है